हमारे द्वारा पोस्ट की गई वीडियो पूरी तरह से मनोरंजन के लिए है। इस चैनल पे दिखाए गए किसी भी प्रकार की खरीदारी करने से पहले कृपया विक्रेता से स्वयं मिले। अगर आप खरीदारी करने के लिए किसी से संपर्क करते हैं तो ये आपकी जिम्मेदारी होगी और चैनल किसी भी नुकसान, धोखाधड़ी आदि के लिए उत्तरदायी नहीं होगा।
Hello guys, my name is Shadab. मैं हूँ अभी बिन वहीद फार्म पे यासिर भाई के साथ। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से हैं यासिर भाई?
वालेकुम सलाम शादाब भाई। अल्हम्दुलिल्लाह भाई।
बहुत लंबा वक्त हो गया अपन लोग का वीडियो बना नहीं था, क्योंकि आप जो है बहुत ज़्यादा मसरूफ़ थे और ईद के टाइम से मेरे ख्याल से अभी भी बहुत बिज़ी ही चल रहे हैं।
जी। जी जी बस भाई ईद से ये टाइम हो गया, अभी बस थोड़ा सा टाइम और है, इंशाल्लाह दस पंद्रह दिन है।
हम्म हम्म। जैसे कि अपनी ये पहली ब्रांच है जस्ट बैक में,
जी ये फर्स्ट ब्रांच है अपनी जो अल्हम्दुलिल्लाह भाई ये तो हाउसफुल है, इसमें है 120 बकरे हैं अभी मेरे पास।
और कितने जानवर अभी रखे हैं इसके अंदर? 120 बकरे हैं। उसके बाद भी अपने पास जगह खाली नहीं थी।
जी अभी जगह बिल्कुल भी नहीं है इसमें, तो अपन ने ये सेकंड ब्रांच ओपन करी है।
आइए विज़िट करते हैं और पब्लिक को भी दिखाते हैं।
बिल्कुल ये अपना मतलब इंशाल्लाह ऑलमोस्ट 90 परसेंट काम कंप्लीट हो गया है।
हम्म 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 हम्म।
सामने से पैकिंग होना है और नीचे आ, उसके आरसीसी होना है।
आरसीसी पूरा करा रहे हो आप?
जी आरसीसी पूरा कराऊंगा तो उसमें बकरे कंफर्टेबल रहेंगे।
और यासिर भाई कितने बकरों की कैपेसिटी आ जाएगी?
जी भाई ये कैपेसिटी हो गई अपनी 184 बकरों के। जी
184 की, मतलब इसी फार्म पे?
184 की इसी फार्म पे। और भाई इसमें सबसे अच्छा ये है कि इसमें सब सब बकरे सेंटर खूंटे में रहेंगे, कोई Bakra दीवार के करीब नहीं है, सबको अपन ने सेंटर खूंटा दिया है और साढ़े छः फीट से हर खूंटा है, मतलब Bakra चारों तरफ घूमेगा।
हम्म हम्म हम्म। तो बेनिफिट सबसे बड़ा ये मिलने वाला है कि बकरों के जो सींग है वो बिल्कुल शानदार रहेंगे।
जी बकरे के सींग डैमेज नहीं होंगे, बकरे की झालर जो पीछे दीवार में घिसता है Bakra तकलीफ में आता है दीवार में घिसने के बाद, तो उससे सब बकरे दूर रहेंगे।
हम्म हम्म हम्म
आप देख सकते हैं एक बार जूम करके दिखाइए आप, बल्लियाँ भी मैंने साढ़े छः छः फीट पे बल्लियाँ गड़वाई हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। और अक्सर क्या है फार्मर जो है ये चीज़ को इसलिए अप्लाई नहीं करते क्योंकि इसके अंदर जो है स्पेस बहुत ज़्यादा जाता है।
जी
जैसे जहाँ सौ बकरे बनना होते हैं वहाँ पचास ही बन पाते
शादाब भाई अगर अपन जी जी अगर अपन इसमें दीवार का इस्तेमाल करते तो मेरे मैं समझता हूँ कि दीवारी दीवार पे मेरे हिसाब से पचास खुटे और आ जाते मेरे, लेकिन मैंने वो अपन को पैसा कमाने का मसला नहीं है, लेकिन अपन को सर्विस देना है।
आ जाते, लेकिन आपने नहीं किए। हम्म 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 सही है।
सर्विस के चक्कर में अपन ने वो पचास खुटे ख़त्म करें, पचास से सौ खुटे भी आ सकते थे क्योंकि ये है पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का शेड, और आप पाँच हज़ार स्क्वायर फीट के शेड में अगर कॉर्नर्स जोड़ो तो मैं जान समझ सकता हूँ कि कम से कम सौ खुटे इसके अंदर मैंने ख़राब करें।
हम्म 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 सही है, पाँच हज़ार स्क्वायर फीट। हम्म हम्म आराम से आ जाते हैं, लेकिन उससे भाई बेनिफिट भी मिलेगा आपको।
जी भाई बेनिफिट मिलेगा।
जैसे कि जो कस्टमर हैं आपके तो प्रीमियम ही कस्टमर हैं, कैसे जो सालों से आपके पास जुड़े हुए हैं और क्वांटिटी में Bakra देते हैं।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल भाई कस्टमर प्रीमियम है और अपन जो है भाई सर्विस की वजह से ही आज मार्केट के अंदर अपनी गुडविल है।
अल्हम्दुलिल्लाह।
जी
ठीक है, तो मज़ा आ रहा है भाई। अभी इंशाल्लाह अपन कुछ टाइम बाद फिर वीडियो बनाएंगे।
बिल्कुल इंशाल्लाह भाई आपका कश्मीर का टूर इंशाल्लाह जैसे ही आप रिटर्न होंगे तो पहला शूट इंशाल्लाह आपको यहीं करना है आके।
हाँ हाँ इंशाल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल।
जो
आपके हिसाब से अभी कितना वक्त और जाएगा ये?
भाई मेरे हिसाब से कल इंशाल्लाह मेरी आरसीसी हो जाएगी और कल ही ये सामने से पैक हो जाएगा।
ठीक है,
तो पैक होने के बाद मैं दो तीन दिन उसकी आरसीसी की तराई होगी।
तो फ्रंट में आप किस चीज़ से पैक करने वाले हो जो?
भाई फ्रंट में मैं जो मैंने ऊपर चा, चादर लगाई है उसी से मैं फ्रंट पैक करूँगा।
ठीक है।
ए, मैं इसलिए अभी बाउंड्री वॉल नहीं कर रहा फ्रंट में कि अल्लाह ने अगर आगे बढ़ने का मौका दिया तो वो ऐसे के ऐसी शेड आगे बढ़ जाएगा, तो ये स्पेस भी अपन कवर कर लेंगे।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है बीस फीट जगह आपने अभी भी छोड़ी है शेड के अंदर।
भाई मैंने बहुत हाँ, बीस फीट नहीं भाई, अभी ये मान के चलो आप अपना फ्रंट फ्रंट पाँच हज़ार स्क्वायर फीट और छूटा हुआ।
नहीं नहीं, जैसे दीवार जो है बीस फीट की आगे और एक्स्ट्रा बची है ना।
दीवार हाँ दीवार जो बीस फीट की छूटी है भाई वो अपन ने वर्कर्स के लिए रूम बनाना है उसमें।
ठीक है।
जी
तो भाई जैसी सर्विस मिलेगी तो इंशाल्लाह काम बढ़ेगा तो वो भी करना पड़ेगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल भाई इंशाल्लाह।
ये बताओ आपकी वेंटिलेशन के लिए क्या सोचा आपने इसके अंदर?
भाई वेंटिलेशन के लिए अपन ने वहाँ पर विंडोज़ दिए हैं, हर दस फीट पे अपनी छः छः फीट की विंडो है और सामने से अपन जब ये पैक कराएंगे तो इसमें भी अपन बिल्कुल हाँ सामने सामने फ्रंट फ्रंट में विंडोज़ देंगे।
हम्म। विंडो है। विंडोज़ देंगे। ठीक है, शेड के ऊपर जो जगह खाली पड़ी है उसको वेंटिलेशन के लिए यूज़ करोगे आप?
नहीं नहीं भाई अभी क्या विंटर्स हैं तो उसको पैक कराना पड़ेगा।
तो प्लास्टिक से आप कवर करोगे या परमानेंट?
प्लास्टिक से नहीं, शेड अपन परमानेंट नहीं करेंगे उसको, स्क्रू से अपन फिट करा देंगे और गर्मियों में उसको खोल देंगे।
चलो अच्छा है, तो गर्मियों के अंदर क्या है दिक्कत नहीं जाएगी, क्योंकि जैसे आप भी जानते हो।
नहीं गर्मियों के लिए भाई वेंटिलेशन ऐसा है कि अपन ने दो ऊपर की चादर जो है आ, शेड की वो भी अपन ने फा, फा, फाइबर उसकी आएगी फाइबर की, तो वो भी अपन खोल देंगे, वेंटिलेशन बहुत अच्छा रहेगा उसमें।
हम्म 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 हम्म। तो अभी तो बहुत सारा पैसा खर्चा हो गया, पलाई मलाई कुछ बढ़ाई या वही नॉर्मल रेट है?
नहीं नहीं भाई पलाई रेट अल्हम्दुलिल्लाह वही है, कस्टमर्स को बस अपन को रिजल्ट देना था और जो कस्टमर अपने पास आ, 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 जगह की वजह से नहीं आ पा रहे थे, अब इंशाल्लाह उन लोगों को मौका मिलेगा अपने पास रखने का।
हम्म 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 हम्म। सही है। तो अब इंशाल्लाह मुझे भी यही लगता है कि जो भी कांटेक्ट करेगा तो उसको मना नहीं करना पड़ेगा।
नहीं नहीं इंशाल्लाह भाई बस आ, ये मान के चलो आप पंद्रह अक्टूबर तक का मसला है, पंद्रह अक्टूबर का।
हम्म। वैसे एक छोटा सा मशवरा मेरा भी था यासिर भाई कि कम से कम एक बीस बाई बीस का एक गाला ऐसा भी बनाओ जिसमें खस्सी बकरों का भी शौक करो।
जी जी भाई खस्सी बकरों का पार्टीशन भी अपन ने बीस बाई बीस का नहीं है, वो अपना अट्ठाईस सौ स्क्वायर फीट का है, वो इसी जो पुरानी वाली ब्रांच है उसमें ओपन है अंदर ही।
अरे माशाल्लाह। अच्छा, इसके अंदर हैगा उतना स्पेस?
हाँ इसी के अंदर खस्सी बकरों का स्पेस है पूरा।
चलो बढ़िया है। तो इसके ऊपर टोटल जो है आंडोली बकरे रखेंगे अपन।
इसमें टोटल अंडुल रहेंगे, अंदर खस्सी और अंडुल दोनों रहेंगे।
सही है भाई, थोड़ा और करीब चल के देखें अपन फार्म को।
बिल्कुल बिल्कुल आइए ना।
जैसे कि एक नेक्स्ट वीडियो जब बनेगा तो पब्लिक को पता चलेगा कि छः महीने जो ये वेस्ट नहीं बोलूँगा, मतलब आप बिजी रहे तो कहाँ से
जी हाँ भाई कोई भी काम करने निकलो तो करने से पहले वो लगता है कि बहुत आसान है, लेकिन जब उसको कराने के लिए निकलो आप तो भाई बहुत सारी आ,
बहुत इजी होगा। आज से सात महीने पहले इसी लाइन पे अपन लोग खड़े हुए थे तो बहुत इजी लग रहा था भाई यहाँ से ये दीवार उठाएंगे, ये शेड डलेगा और ये कंप्लीट।
हाँ इसी पे अपन वीडियो बना। जी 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 शादाब भाई
लेकिन बनने के बाद में यासिर भाई बहुत बड़ा लग रहा है स्पेस।
ब, बनने भाई स्पेस तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ा है, दस हज़ार चार सौ स्क्वायर फीट का पूरा एरिया है जिसको अपन ने पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का कवर करा है अभी और पाँच हज़ार चार सौ अपन ने बाहर छोड़ा है।
दस हज़ार स्क्वायर फीट थी। हम्म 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 हम्म। सही है।
जी
तो ये सब अपना आरसीसी हो जाएगा अभी।
ये पूरा आरसीसी हो जाएगा भाई अंदर का, उसके बाद अपन बाहर आएंगे तो
हम्म। जैसे बाहर आएंगे तो ये जो स्पेस है इसका क्या करने वाले हो आप?
भाई ये ये स्पेस जो है मैं इस पे रोलर चलवा के कच्चा रखूंगा, जो बकरे विंटर्स में धूप में बनने के लिए
हम्म ओके। हम्म।
थोड़ा गाँव वाली भी फीलिंग मिले बकरों को।
यहाँ पे फीलिंग रहेगी। और एक शेड जो खस्सी का आप कह रहे हो वो यहाँ से यहाँ तक जो अपना कवर करेगा, ये खस्सी का जी ये कवर करूँगा जी।
हम्म हम्म। अच्छा ये साइड पे रखोगे आप। चलो बहुत बढ़िया है भाई। तो मज़ा जब आएगा भाई इंशाल्लाह जब पूरा फार्म कंप्लीट होगा।
मज़ा इंशाल्लाह जब आएगा शादाब भाई, जब लाइटिंग वाइटिंग लग जाएगी, पूरा फार्म कंप्लीट हो जाएगा, ये बल्ली पे पेंट हो जाएगा।
हम्म।
अपन ने बल्ली सिस्टम भी ऐसा रखा है भाई, सेंटर खुटे, और इसमें अपन पेंट करेंगे रेड, ब्लू और ग्रीन।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। क्या मतलब रहेगा रेड?
उसमें भाई ऐसा रहेगा कि अपन को जैसे किसी वर्कर को अपन को बोलना है कि भाई रेड रेड बल्ली वाला Bakra परेशान हो रहा है या लड़ रहा है या कुछ भी कर रहा है, तो उससे वो फोकस जल्दी कर पाएगा।
हम्म हम्म।
नहीं तो अपन उसमें Bakra ही नहीं बता पाएंगे यहाँ पे इतना खुटों के अंदर कि वो Bakra लड़ रहा है, वो Bakra लड़ रहा है।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
तो उसमें अपन कलर में डिवाइड कर देंगे खुटों को कि ब्लू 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 बल्ली कुछ कर देंगे, थर्टी ब्लू कर देंगे, थर्टी ग्रीन कर देंगे, थर्टी रेड कर देंगे।
सही है। हम्म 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 हम्म। तो थोड़ा सा इजी हो जाएगा। वैसे तो आप सीसीटीवी पे ट्वेंटी फोर सेवन वॉच करते रहते हो जब भी कभी कोई दिक्कत आती है, लेकिन फिर भी
तो उसमें भाई सीसीटीवी, हाँ जी जी, वो वही मैं वॉच करने के बाद अपन बताने के लिए कैसे बताएंगे वर्कर को कि भाई वो Bakra लड़ रहा है, तो उसमें अपन के पास जैसे ग्रीन कलर की बल्ली पे कोई Bakra परेशान हो रहा है तो अपन बोल देंगे कि भाई ग्रीन कलर, तो आदमी का फोकस उसी बल्लियों पे जाएगा कि ग्रीन कलर की बल्लियों पे लड़ रहा है, ऐसा है।
हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म, सही है सही है। ठीक है यासिर भाई, तो अब इंशाल्लाह अब आएंगे अपन, फार्म कंप्लीट हो जाए थोड़ा।
बिल्कुल, आप इंशाल्लाह एक टूर करिए आओ, आपको भी घूमने का मौका मिला है बहुत टाइम बाद, तो आप इंशाल्लाह टूर करके आइए।
जी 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 बिल्कुल। <laughs> नहीं ऑलरेडी अभी गोवा होया आया था मैं, लेकिन अभी कश्मीर होके फिर इंशाल्लाह वीडियो बनाते हैं।
अच्छा अच्छा, माशाल्लाह, बिल्कुल बिल्कुल, पक्का इंशाल्लाह भाई आइए, बिल्कुल।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया भाई, अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफ़िज़, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।